हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं GTL Infra के स्टॉक के बारे में। फ्रेंड्स, GTL Infra का स्टॉक लगभग दो रुपए के लेवल्स पर आज आ गया और जब भी दोस्तों ये दो रुपए के लेवल्स पर आता है स्टॉक में एक तगड़ा बाउंस बैक देखने को मिलता है। ऐसा ही दोस्तों आज GTL Infra के स्टॉक में हुआ। लगभग पांच पैसे की तेजी, लगभग ढाई परसेंट की तेजी GTL Infra के स्टॉक में आप लोगों को देखने को मिली और ढाई रुपए का लेवल दोस्तों, ये दोनों लेवल है दोस्तों, एक तो दो रुपए का लेवल और एक ढाई रुपए का लेवल। ये ढाई रुपए तक जाता है, फिर गिरता है दो रुपए तक और फिर तेजी करता है। तो दोस्तों अब GTL Infra के स्टॉक में एक तेजी के संकेत बन रहे हैं और क्या होंगे आठ फरवरी के इंट्राडे टारगेट, स्टॉप लॉस और रेजिस्टेंस। तो वीडियो को एंड तक देखना है, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अपन दोस्तों कुछ खबर पर आ गए। दोस्तों आप सभी लोग जानते होंगे GTL Infra एक टेलीकॉम इक्विपमेंट कंपनी है। तो डेफिनेटली दोस्तों फाइव जी की जिस हिसाब से चर्चाएं चल रही है तो GTL Infra will be in focus और डेफिनेटली दोस्तों GTL Infra के स्टॉक में आपको एक तेजी देखने को मिलेगी। बजट फाइव जी पुश में dial up business opportunity for IT companies, five G signals become stronger. और आप देख सकते हैं टेली इक्विपमेंट इक्विपमेंट्स कंपनी है GTL Infra. आज के दिन दोस्तों मार्केट में भारी बिकवाली का दिन था और आप देख सकते हैं भारी बिकवाली के दिन भी दोस्तों एक छोटी सी तेजी GTL Infra के स्टॉक में आप लोगों को देखने को मिली है। तो डेफिनेटली दोस्तों आप कह सकते हैं कि ये एक संकेत है कि GTL Infra का स्टॉक एक अच्छा रनअप करने के लिए रेडी हो रहा है। टेक्निकल रेटिंग्स पर आ गए तो दोस्तों टेक्निकली स्टॉक अभी भी वेरी बुलिश जोन में कामकाज कर रहा है। लगभग ढाई रुपए तक जाता है, फिर दो रुपए का लेवल आ जाता है। ये लेवल अगर ढाई रुपए का लेवल अगर तोड़ दे तो डेफिनेटली दोस्तों तीन रुपए तक की जगह GTL Infra के स्टॉक में बन सकती है। आज के दिन की बात कर ले तो आज दोस्तों इक्कीस, जी हाँ दोस्तों इक्कीस ब्लॉक डील स्टॉक ने दिखाई है। स्टॉक अट्ठावन परसेंट नीचे कामकाज कर रहा है अपने बावन वीक हाई से। तो डेफिनेटली दोस्तों स्टॉक में स्कोप है, एज ये अट्ठावन परसेंट नीचे कामकाज कर रहा है यानी कि इसमें तेजी बनने के संकेत हैं। अगर रेजिस्टेंस लेवल की बात कर ले तो आप क्लियरली इधर देख सकते हैं दो रुपये बीस पैसे एक रेजिस्टेंस है, दो रुपये चालीस पैसे एक रेजिस्टेंस है और ढाई रुपये का एक रेजिस्टेंस है। ये तीनों रेजिस्टेंस आप ध्यान में रख लीजिए दोस्तों। सबसे मेजर रेजिस्टेंस है ढाई रुपये का। अगर ये लेवल टूटता है तो दोस्तों तीन रुपये, तीन रुपये पचास पैसे तक की भी जगह बन सकती है। सपोर्ट की बात कर ले तो एक रुपये नब्बे पैसे, एक रुपये अस्सी पैसे, ये दोनों सपोर्ट है। और यहाँ से दोस्तों बाउंस बैक कर रहा है। लगभग आपने देखा होगा कि अगर एक, एक महीने का आपने चार्ट पैटर्न देखा होगा तो ये पहले गया था ढाई रुपये के लेवल पर, फिर दो रुपए के लेवल पर आया और फिर ढाई रुपए तक के लेवल पर गया। तो डेफिनेटली दोस्तों मुझे लगता है कि ढाई रुपए तक की जगह GTL Infra के स्टॉक में बन सकती है। स्टॉक के ओपन की बात करें तो आज के दिन आप कह सकते हैं फ्लैट ओपनिंग देखने को मिली, बट हाई की अगर बात करें तो दोस्तों हाई अपर सर्किट का है, लगभग पांच परसेंट का अपर सर्किट आज स्टॉक ने हिट कर दिया था। लो की अगर बात करें तो एक रुपये पचानवे पैसे का स्टॉक ने लो लगाया है, जो कि आप कह सकते हैं कि पाँच ढाई परसेंट नीचे था फ्रॉम प्रीवियस लोस। तो आज के दिन अगर बात करें तो स्टॉक ने लगभग सात परसेंट का मूव दिया है फ्रॉम लोस, और वो भी एक अच्छा मूव है दोस्तों। जी हाँ, काफी तगड़ा मूव है स्टॉक के। दोस्तों कल के अपर सर्किट की बात करें तो कल दोस्तों दो रुपये पंद्रह पैसे का अपर सर्किट होने वाला है स्टॉक में, लोअर सर्किट दोस्तों एक रुपये पचानवे पैसे का। और डेफिनेटली दोस्तों मुझे लगता है जिस हिसाब से आज मूवमेंट आया तो कल के दिन भी स्टॉक एक अपर सर्किट में ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा। स्टॉक की क्लोजिंग की बात करें तो दो रुपये पांच पैसे पर दोस्तों स्टॉक ने क्लोजिंग दी है, लगभग पांच करोड़, जी हाँ दोस्तों फाइव करोड़ पाँच करोड़ शेयर दोस्तों आप कह सकते हैं कि स्टॉक में आज ट्रेड हुआ है और काफी अच्छा कह सकते हैं आप वॉल्यूम स्टॉक में देखने को मिल रहा है। लगातार दोस्तों स्टॉक में अच्छी वॉल्यूम, तगड़ी वॉल्यूम हो रही है। आज भी दोस्तों पाँच करोड़ शेयर ट्रेड हुए हैं, कल के दिन भी I think so ten crore share trade हुए थे। तो दोस्तों डेफिनेटली वॉल्यूम में आपको अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है और स्टॉक एक अच्छा खासा तेजी करके दिखाएगा आपको बहुत जल्दी में। तो दोस्तों अब चलते हैं GTL Infra के इंट्राडे चार्ट पर और कल के और लॉन्ग टर्म के इंट्राडे टारगेट्स पर चलते हैं। तो फ्रेंड्स अपन GTL Infra के इंट्राडे चार्ट्स पर आ गए। अब कह सकते हैं कि आज पूरे दिन भर इसने एक अपर सर्किट पर फ्लोट किया, बट बार बार अपर सर्किट खुल रहा था। मार्केट में दोस्तों आप कह सकते हैं कि अचानक से एक तगड़ी फॉल देखने को मिला, लगभग साढ़े तीन सौ पॉइंट की गिरावट मार्केट में आज देखने को मिली है। इसके कारण दोस्तों आप GTL Infra में आज पांच पैसे की तेजी हुई, वरना डेफिनेट दोस्तों आज अपर सर्किट हिट होता। तो चलिए दोस्तों अगर आप एक महीने के चार्ट पर चलते हैं तो आप देख सकते हैं पहले ढाई रुपए के दो रुपए चालीस पैसे के लेवल पर गया और फिर दो रुपए के लेवल पर आया, फिर एक तेजी करी और फिर एक गिरावट करी और अब एक तेजी का मूवमेंट दिखा रहा है। तो डेफिनेटली दोस्तों मेरे टारगेट्स है शॉर्ट टर्म के दो रुपये पचास पैसे, ये लेवल आपको बहुत जल्द GTL Infra के स्टॉक में देखने को मिल ही जाएगा। और अगर ये लेवल टूटता है तो दोस्तों तीन रुपए और चार रुपए के लेवल आपको देखने को जरूर मिलेंगे। तो दोस्तों अब कल के लेवल्स की बात करें तो कल आपको सीएमपी पर खरीदारी करके चलना है और कल आपको दो रुपए पंद्रह पैसे का डेफिनेट अपर सर्किट स्टॉक में देखने को मिल जाएगा। स्टॉप लॉस की मैं अगर बात करूं तो एक रुपये नब्बे पैसे, एक रुपये नब्बे पैसे का स्टॉप लॉस आप लगा के चले, क्योंकि एक रुपये नब्बे पैसे एक एक्सट्रीमली सपोर्ट जोन है। अगर वो सपोर्ट जोन टूटता है तो डेढ़ रुपये तक भी आ सकता है स्टॉक। तो ये सपोर्ट लेवल आप डेफिनेटली ध्यान में रख के चले। तो दोस्तों लॉन्ग टर्म के टारगेट की बात करूं तो दोस्तों पहला टारगेट दो रुपये पचास पैसे का, दूसरा टारगेट तीन रुपये पचास पैसे का और फाइनल टारगेट चार रुपये पचास पैसे का। ये मेरे तीन टारगेट है दोस्तों लॉन्ग टर्म टाइम फ्रेम के, विद इन वन ईयर और टू ईयर ये आपको टारगेट्स देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों that's it for video. अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। Thank you friends for watching this video.